यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट और एक आइकन लिया हुआ है जिसके ऊपर हम अपना पहला लेयर स्टाइल इफेक्ट जो कि Bevel And Emboss है वो अप्लाई करेंगे। जो भी आप टेक्स्ट Bevel And Emboss के लिए यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा सॉलिड होना चाहिए, तभी उसका रिजल्ट आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले मैं इस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इस लेयर पर डबल क्लिक करते हैं जिससे कि लेयर स्टाइल का पैनल ओपन हो जाएगा। अब हम Bevel And Emboss अप्लाई करते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये ग्रे कलर से हाईलाइट हो गया है, मतलब कि ये अप्लाई हो गया है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Bevel And Emboss लिखा आ रहा है, मतलब कि ये पैरामीटर Bevel And Emboss के हैं। सबसे पहले मैं इस टेक्स्ट का कलर चेंज करता हूँ क्योंकि ब्लैक कलर पे आप Bevel And Emboss का रिजल्ट नहीं देख पाएंगे। तो हम कलर ओवरले पर क्लिक करते हैं। जो कलर और ओपेसिटी की वैल्यू हमने लास्ट टाइम यूज़ की थी उनको फोटोशॉप याद रखता है। तो ये parameter as it is apply हो गए। अब हम Bevel And Emboss पर क्लिक करते हैं ताकि उसके पैरामीटर आप देख सकें। फर्स्ट पैरामीटर है स्टाइल और by default inner bevel apply है, जिसकी वजह से ये Bevel इनसाइड अप्लाई हो गया है। अगर आप Bevel आउटसाइड अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें। यहाँ पर डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो हम यहाँ से चूज़ करते हैं आउटर Bevel, जिससे ये Bevel आउटसाइड में अप्लाई हो जाएगा। अगर आप इस Bevel की साइज इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हैं तो उसके लिए साइज़ का पैरामीटर दिया हुआ है। यहाँ से आप इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं इस तरीके से। और सॉफ्टनेस इंक्रीज करने के लिए जो कि इसकी एजेस पे होती है उसको कंट्रोल करने के लिए सॉफ्टन पैरामीटर दिया हुआ है। मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ। और इन एजेस को अगर आप स्मूथ या हार्ड करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर पैरामीटर दिए हुए हैं जो जो कि टेक्निक्यू के अंडर आते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट स्मूथ सेलेक्टेड है, जिसकी वजह से इसकी एजेस काफ़ी स्मूथ हैं। अगर आप यहाँ से क्रिजल हार्ड सेलेक्ट करते हैं तो इसकी एजेस हार्ड हो जाएंगी। मैं ये पैरामीटर आपको इस शेप के ऊपर अप्लाई करके दिखाऊंगा। उसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर है डायरेक्शन। बाय डिफ़ॉल्ट लाइट की डायरेक्शन टॉप टू बॉटम है, जिसकी वजह से आप बॉटम में एक हार्ड एज देख रहे हैं। अगर आप डाउन रेडियो बटन पर क्लिक करते हैं तो ये एज ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगी। डायरेक्शन के अलावा एक और पैरामीटर यहाँ पर दिया हुआ है शेडिंग। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर 90 डिग्री एंगल सेलेक्टेड है, लेकिन अगर आप इसे चेंज करते हैं इस तरीके से तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो शेडो की डायरेक्शन है वो चेंज हो गई है। यहाँ पर दो पैरामीटर हैं, फर्स्ट है एंगल जो कि अभी हमने चेंज किया है और दूसरा है एल्टीट्यूड, और ये बाय डिफ़ॉल्ट 5 डिग्री है। अगर आप इसे चेंज करते हैं तो इस तरीके से इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं चेंज हो रहा है। मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट 5 पर सेट कर देता हूँ और इसको आप यहाँ पर एक पॉइंट होता है उससे भी सेलेक्ट करके इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा Bevel And Emboss के अंदर दो और पैरामीटर दिए हुए हैं। पहले हम कंटूर को अप्लाई करते हैं। यहाँ पर कंटूर के लिए कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप कुछ चार्ट देख रहे हैं जिनको अप्लाई करने से कुछ डिफरेंट टाइप के कंटूर अप्लाई हो जाते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ Bevel And Emboss के अंदर इस सेटिंग को रीसेट करना पड़ेगा। मैं बाय डिफ़ॉल्ट जो 90 डिग्री थी वो सेट कर देता हूँ। I think ये 90 डिग्री से थोड़ी कम थी, कुछ इस तरीके का रिजल्ट था। उसके बाद हम कंटूर पर चलते हैं और इसको बाय डिफ़ॉल्ट इसके ऊपर अप्लाई करते हैं जो फर्स्ट वाला ग्राफ है। तो इसका रिजल्ट कुछ इस तरीके का रहा है। अगर आप इस ग्राफ को चेंज कर देते हैं तो इसकी कंटूर की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। उसी तरीके से आप सेकंड ऑप्शन से टेक्सचर अप्लाई कर सकते हैं। कंटूर और टेक्सचर का रिजल्ट आपको इस टेक्स्ट के ऊपर दिखाई नहीं देगा। इसके लिए मैं इसे अप्लाई कर देता हूँ और इन प्रॉपर्टीज़ को आप किसी दूसरी शेप के ऊपर अप्लाई करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करें और यहाँ पर आपको कॉपी लेयर स्टाइल का ऑप्शन दिख रहा है। उसके बाद मैं इस आइकन को सेलेक्ट करता हूँ और इसके ऊपर राइट क्लिक करके मैं ये वाली layer style as it is apply कर देता हूँ, paste layer style option choose करके। सबसे पहले हम इसे थोड़ा जूम करते हैं और उसके बाद हम डबल क्लिक करते हैं, जिससे कि ये पैनल दोबारा ओपन हो गया है। सबसे पहले हम Bevel And Emboss के पैरामीटर चेंज करते हैं। साइज़ थोड़ी सी हम कम करेंगे। उसके बाद डेप्थ अगर आप कम या ज़्यादा करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। लाइटिंग की डायरेक्शन चेंज करता हूँ उसके बाद, और सॉफ्टनेस को भी हम डिक्रीज करते हैं। डेप्थ भी अगर आप चेंज करते हैं तो देखिए इस तरीके के कुछ रिजल्ट आपको डेप्थ से नज़र आएंगे। उसके बाद हम चलते हैं कंटूर के पैरामीटर्स पर और बाय डिफ़ॉल्ट जो ग्राफ फर्स्ट वाला था उसको अप्लाई कर देते हैं। तो इसका रिजल्ट कुछ इस तरीके का आ रहा है। और अभी के लिए मैं ये टेक्सचर हटा देता हूँ तो इसका रिजल्ट कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। अब हम इसके Bevel के पैरामीटर थोड़े चेंज करते हैं। उसके लिए Bevel And Emboss पर क्लिक करते हैं। अब हम स्टाइल्स को वन बाई वन देख लेते हैं। अभी इनर Bevel सेलेक्टेड है जिसकी वजह से ये इनर साइड में Bevel अप्लाई हो गया है। अगर आप फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करते हैं जो कि आउटर Bevel है, इसे अप्लाई करेंगे तो Bevel आउटसाइड में अप्लाई हो गया है जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। और थर्ड ऑप्शन है एम्बॉस। अगर आप इसे अप्लाई करते हैं तो Bevel इनसाइड और आउटसाइड दोनों साइड में अप्लाई होता है। इसके बाद एम्बॉस का एक सेकंड टाइप है पिलो एम्बॉस। इसमें भी Bevel दोनों साइड में अप्लाई होता है लेकिन इसकी डायरेक्शन अपोजिट होती है। और लास्ट टाइप है स्ट्रोक एम्बॉस जो कि केवल स्ट्रोक के ऊपर अप्लाई होता है। अभी हमने कोई स्ट्रोक अप्लाई नहीं किया हुआ है तो इसका रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप स्ट्रोक अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से स्ट्रोक अप्लाई कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और स्ट्रोक का कलर हम रेड कलर चूज़ कर लेते हैं और इसकी जो साइज़ है वो कम करते हैं थोड़ी। तो आप देख रहे हैं कि इस स्ट्रोक के ऊपर स्ट्रोक एम्बॉस अप्लाई हो गया है। मैं इसकी साइज़ चेंज करता हूँ यहाँ से।
तो देखिए इसका रिजल्ट केवल आपको इस स्ट्रोक के ऊपर देखने को मिल रहा है। अब हम इसे चेंज करके वापस इनर बेवल या आउटर बेवल कर देते हैं, जिससे कि इसका रिजल्ट कुछ इस तरीके का आ रहा है। अगर आप यहाँ टेक्सचर अप्लाई करते हैं तो कुछ इस तरीके के जो टेक्सचर में आप देख रहे हैं वाइट कलर के स्पॉट जो कि एम्बॉस होकर यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। अगर आप ये चेंज करते हैं, जैसे कि मैं कोई दूसरा यहाँ से चूज़ करता हूँ, तो देखिए इस तरीके का दिखाई दे रहा है। जो भी टेक्सचर होंगे वो ब्लैक एंड वाइट होकर ही अप्लाई होंगे, तो उसका रिजल्ट आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। यहाँ से आप इसका स्केल चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कुछ नॉइसी बनाना है तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और डेप्थ का पैरामीटर यहाँ पर दिया हुआ है, जिससे आप डेप्थ इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। अगर आप स्ट्रोक ऑफ करना चाहते हैं या इसकी साइज़ चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये स्ट्रोक इसके चारों तरफ अप्लाई हो गया है। और अगर आप हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं इस तरीके से। Bevel And Emboss का यूज़ करके आप किसी भी शेप या टेक्स्ट को थ्री डी लुक दे सकते हैं।